तो दोस्तों अगर हम बात करें PUBG Mobile की ना, तो PUBG Mobile के ऊपर अभी तो बैन लगाता है, लेकिन PUBG Mobile क्या है कि अभी भी जिन लोगों के फ़ोन में डाउनलोडेड है वो लोग काफ़ी सारे लोग हैं खेल पा रहे हैं। जी हाँ, मैंने Twitter वगैरह पर भी लोगों से पूछा और जो लोग हैं ना वो आज के समय में भी जो PUBG Mobile है ना उसे प्ले कर पा रहे हैं। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है। मतलब कि अभी के समय में क्या हुआ कि एप्पल के ऐप स्टोर से इसे रिमूव कर दिया गया, गूगल के प्ले स्टोर से रिमूव कर दिया गया, लेकिन अगर आपको इसकी ए पी के मिल जाए और अगर आप PUBG Mobile खेलना चाहते हो ना, आज के समय में भी खेल सकते हो। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है, क्योंकि देखा जाए तो टिकटॉक के साथ ऐसा नहीं था। टिकटॉक के साथ ये था कि टिकटॉक जब बैन हुआ था ना तो उसके बाद है ना उस पर सर्वर साइड बैन भी लग गया और उसके बाद उसे खेल नहीं पा रहे। और हो सकता है कि PUBG अभी के समय में चल रहा, हो सकता है आने वाले समय बैन लग जाए, ये एक बात मेरे को लग रही है। और इसी के साथ ही मेरे को एक और बात ये लगी कि शायद लोग वीपीएन का यूज़ करके भी खेलेंगे, और काफ़ी सारे लोगों ने बोला कि PUBG Mobile का अगर हम कोरियन वर्जन डालें या फिर कोई दूसरा वर्जन डालें तो वो भी इंडिया में अच्छे तरीके से काम कर रहा है। तो आखिर ये बैन किस टाइप का लगा इस बारे में अभी जो क्लैरिफिकेशन है ना वो हमें देखने को नहीं मिली है। इसके साथ ही ये भी पता चला है जो PUBG Mobile की पेरेंट कंपनी है ब्लू होल, वो आज के समय इंडिया में अपना पार्टनर ढूंढ रहे हो। हो सकता है कि रिलायंस जियो इसके अंदर पार्टनरशिप कर ले और हो सकता है वो इस गेम को इंडियनाइज करके ले। जी हाँ, यानी कि अभी के समय में पार्टनर ढूंढा जा रहा है कि PUBG Mobile के लिए इंडिया में एग्जैक्टली पब्लिशर कौन सा हो सकता है, और टेंसेंट से जितने भी रिश्ते नाते होते हैं ना सब खत्म होने वाले। काफ़ी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग बात है। तो देखने वाली बात होगी कि PUBG Mobile वापस आता है कि नहीं आता, क्योंकि टिकटॉक तो अभी तक वापस आया नहीं और PUBG Mobile का भी देखने वाली बात होगी। और PUBG Mobile का जो वर्जन है ना जो ब्लॉक हुआ है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ों से हुआ है, क्योंकि अभी हाल फिलहाल तो एक नया मैप भी आने वाला है, शायद आ गया होगा, वो इतना हमें पता नहीं है मेरे को, मैं इतना खेलता नहीं हूँ। लेकिन आप लोग बताओ, आप लोगों से एक सवाल है, क्या आपके फ़ोन में इस समय PUBG Mobile चल रहा है, और अगर चल रहा है तो क्या उसमें आप जो नया जो अपडेट आया है मैप वगैरह का, एरेंगल का जो नया मैप आया, तो क्या आप लोग उसे खेल पा रहे हो कि नहीं खेल पा रहे? ये बात है ना आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हो। और इसी के साथ ही बात करें तो OnePlus 8 का जो ऑक्सीजन OS 11 का बीटा था ना, उसके टीयर डाउन में पता चला कि वो 8K वीडियो रिकॉर्डिंग 960 FPS में सपोर्ट करेगा। ये काफ़ी ज़्यादा एक इंटरेस्टिंग चीज़ लगती है और काफ़ी इंसेन चीज़ लगती है, क्योंकि अभी के समय में जो चिपसेट्स है मोबाइल फ़ोन में लगने वाले वो 8K में 30 FPS रिकॉर्ड कर सकते हैं। 875 की, की जो प्रोसेसर आएगा उसके बारे में कहा जा रहा है कि शायद वो 8K में 60 FPS रिकॉर्ड करे, लेकिन 8K में स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है। लेकिन इसके बारे में एक्जैक्टली कंफर्मेशन नहीं है और मेरे को लगता है कि शायद ये कोई मिस स्पेलिंग हो या कुछ और हो गया, या फिर ये होगा कि टेन एटी पी में नाइन सिक्सटी एफ पी एस का वीडियो रिकॉर्ड करना होगा। जी हाँ, लेकिन एक टीयर डाउन से पता चली ये बात जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग बता देते कि जो 8K nine sixty F P S slow motion, इसका जो कोड है ना वो देखने को मिला है जो ऑक्सीजन OS 11 का बीटा वर्जन होता है OnePlus 8 का उसमें। तो देखते हैं यार आखिर इसका एग्जैक्टली इंप्लीमेंटेशन कैसा रहता है। वैसे बात करें तो यहाँ पे 8K में 120 FPS भी, 240 FPS भी, 480 FPS भी, 960 fps भी है और हाँ 8K 30 F P S, eight K sixty F P S भी है। तो 8K में रिजोल्यूशन पे आपको मल्टीपल फ्रेम रेट और मल्टीपल ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। देखते हैं एग्जैक्टली क्या रहता है, लेकिन फिलहाल के लिए बात की जाए तो किसी भी वन प्लस के फ़ोन में आप 8K में वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा ओवरकिल चीज़ है। देखते हैं, मतलब कोई कंफर्मेशन आप समझिए नहीं कि ऐसी चीज़ें होने वाली है, इसका हमें सिर्फ हिंट मिला है। हो सकता है किसी और प्रोडक्ट के अंदर इस चीज़ का यूज़ किया जा रहा हो, क्या पता। खैर ये इसके बारे में बात हो जाती है। इसी के साथ ही गूगल Pixel 5s की हमें कुछ लाइव इमेजेस देखने को मिली हैं और देखा जाए तो इसका जो कोड नेम है ना वो शायद आपको देखने को मिलेगा ब्रैम्बल, रेडफिन या फिर कुछ भी हो सकता है। लेकिन बात करें तो इसके अंदर आपको 5G वर्जन देखने को मिलेगा। कहा जा रहा है कि इसमें भी आपको शायद सेवन सिक्सटी फाइव जी के ऊपर वाला कोई चिपसेट देखने को मिल जाए, सेवन सिक्सटी एट जी या सेवन सेवेंटी फाइव, कुछ ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी। लेकिन ये बात है कि गूगल Pixel 5s भी एक स्मार्टफोन है जो कि लॉन्च हो सकता है, लेकिन मेरे को लगता है कि इसको लॉन्च होने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि पिक्सल फोर ए का फाइव जी वर्जन और पिक्सल 5 ये दो जो फ़ोन है ना वो अभी लॉन्च होंगे। कहा जा रहा है कि सितंबर एंड अक्टूबर तक लॉन्च होंगे। अक्टूबर में पिक्सल फोर ए का जो फोर जी वर्जन है वो इंडिया में आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यार ये एक बात हो जाती है कि पिक्सल फोर ए का इंडिया में एक वर्जन आएगा, लेकिन एग्जैक्टली ये होगा कि जो फाइव जी वर्जन है वो तो इंडिया में नहीं आने वाले, लेकिन जो यूएस में जो Pixel 5s है वो मेरे को लग रहा है कि पिक्सल 5 के ऊपर का होगा, तो उसे लॉन्च होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो शायद ये नेक्स्ट ईयर लॉन्च हो। यार अभी हम कुछ कह नहीं सकते, काफ़ी सारे वेग लीक्स होते हैं और लीक्स की बात है ना, मतलब काफ़ी हद तक सही भी होते हैं और कई बार जो रूमर्स होते हैं वो गलत भी होते हैं। तो well leaks and rumours are always leaks and rumours, तो take it with a pinch of salt, बस मैं यही बोलना चाहूँगा। और इसी के साथ ही बात करें तो आज इंडिया में Samsung Galaxy M51 smartphone release हो गया था। तो M51 के बारे में बता देना चाहता हूँ, उसकी मैंने अनबॉक्सिंग वगैरह ऑलरेडी कर दी। देखा तो काफ़ी इंटरेस्टिंग फोन है, मुझे काफ़ी पसंद आया था। कीमत twenty four thousand nine hundred ninety nine से स्टार्ट होती, जो मेरे को थोड़ी सी ज़्यादा लगी थी। लेकिन ये बात भी यार, आप सैमसंग का फ़ोन खरीद रहे हो, सैमसंग के फ़ोन मतलब एक टीयर वन कंपनी का फ़ोन खरीद रहे हो, तो उसको हम डायरेक्टली रेडमी रियलमी से कंपेयर कर भी नहीं सकते। और कुछ केसेस में देखा तो सैमसंग के फ़ोन रेडमी रियलमी से भी बेटर होते हैं, इंक्लूडिंग नॉक सिक्योरिटी के बारे में बात करें तो वो एक चीज़ मुझे पसंद है कि आपका डेटा सिक्योर रहेगा। और वैसे भी देखा तो कैमरा काफ़ी अच्छा है। इवन लोगों के इनिशियल इंप्रेशन से ये भी पता चला कि Realme 7 Pro से भी बेटर कैमरा देखने को मिलेगा आपको Galaxy M51 में। भले ही Galaxy M51 Realme 7 Pro में exact same camera sensor use किया जा रहा है, Sony I M X six eighty two sensor, जी हाँ। लेकिन परफॉर्मेंस वाइज वो काफ़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन फिर भी देखते हैं कैसी क्या चीज़ें रहती है। लेकिन ओवरऑल एक दिन हुआ है मुझे यूज़ करते हुए, काफ़ी इंटरेस्टिंग फ़ोन लगा है और मेरे को लगता है कि ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, लेकिन सैमसंग के लिए अगर कोई पे करना चाहता है ना तो वो ले सकता है। और ऑब्वियसली अगर कोई सैमसंग छोड़ के कुछ और प्रोडक्ट लेना चाहता है तो वो भी ले सकता है यार। मतलब मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, Redmi K twenty Pro option है रेडमी की तरफ से, पच्चीस हज़ार के ऊपर आपके Realme X3 हो गया या फिर आपका वन प्लस नॉर्ड हो गया जो कि एक फाइव जी फ़ोन है, और तीस हज़ार में Realme X2 Pro। लेकिन सैमसंग का ही फ़ोन खरीदना है, एक बड़ी बैटरी चाहिए, इवन सात हज़ार एम एच की जो बड़ी बैटरी उसके साथ जो फ़ोन है ना बिल्कुल मतलब हाथ में हल्का फील होता है। तो यार ये बात भी हो जाती है।
तो Galaxy M51 एक अच्छा फ़ोन है, मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया। इवन एक्सिनोस 9611 इस बार नहीं दिया, सेवन सेवन थर्टी जी का चिपसेट दिया, जो कि 2020 के हिसाब से ठीक चिपसेट है। इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पे एक्सेप्टेबल कर सकता हूँ सैमसंग का। अगर इससे ज़्यादा इसकी कीमत होती तो शायद हम इसको इतना ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर पाते, लेकिन ओवरऑल एक काफ़ी अच्छा फ़ोन अभी पच्चीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर बनाया है। तो कोई अगर सैमसंग का फ़ोन लेना चाहता है तो ऑब्वियसली रिकमेंडेशन हो सकती है, शायद एटीन सितंबर से उसकी सेल स्टार्ट होंगे, तो शायद जब आप जाके उसे परचेज कर सकते हैं। M51 मुझे काफ़ी पसंद आया था फ़ोन, इवन मैं रिकमेंड भी कर सकता हूँ ऐसे फ़ोन को, क्योंकि फ़ोन के अंदर ऐसे कोई खास बड़ी और कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है जिसके लिए उसे रिकमेंड ना किया जा सके। कॉम्पिटिशन में भी फ़ोन से अब देखते हैं कि वेट चल रहा है, बस पोको एक्स थ्री कब आता है, मैं तो सिर्फ उसका इंतज़ार कर रहा हूँ। बाकी आप लोग क्या लगता है कि मतलब आप लोगों की चॉइस क्या होगी, इतने सारे फ़ोन्स आ गए मार्केट में बीस से पच्चीस हज़ार की रेंज में, आप लोग कौन सा फ़ोन लेना पसंद करोगे, बात नीचे कमेंट में बता सकते हो। और इसी के साथ ही बात करें तो सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी का जो फ़ैन एडिशन है ना, वो भी आज के समय में लीक हो रहा है और काफ़ी सारी सर्टिफिकेशन वेबसाइट पर लीक हो रहा है, तो मतलब है कि गैलेक्सी एस ट्वेंटी का फ़ैन एडिशन आ सकता है। और ये खबर से मुझे पता चला है कि शायद इंडिया में एक्सिनोस नाइन नाइन्टी आपको देखने को मिले। जी हाँ, ये चीज़ भी पॉसिबल हो सकती है। खैर थोड़ा सा वेट करते हैं, हो सकता है गैलेक्सी एस ट्वेंटी लाइट नाम से आपको इंडिया में देखने को मिले, लेकिन बहुत ही जल्दी ये ग्लोबल इसका लॉन्च होने वाला है सितंबर एंड तक, आप समझ सकते हो। अक्टूबर नवंबर में क्या पता शायद ये इंडिया में भी देखने को मिल जाए। और इंडिया में अगर ये आता है और उसकी कीमत अगर चालीस हज़ार के नीचे होती है सैमसंग के फ़ोन के हिसाब से, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात होगी। खैर देखते कब आता है। और वहीं अगर हम Realme Narzo के बारे में बात कर रहे थे तो Realme Narzo के बारे में एक और ख़ास बात पता चली है, वो ये है कि Realme Narzo 20 series आने वाली है, 28, 20 और 20 Pro, और तीनों जो फ़ोन है ना सितंबर एंड तक लॉन्च हो जाएंगे। जी हाँ, यहाँ तक कि सितंबर एंड में आपको Realme Narzo 20 series का भी लॉन्च देखने को मिलेगा और हो सकता है कि Narzo धीरे धीरे एक सब ब्रांड भी बन जाए Realme की तरफ से। जी हाँ, कुछ इस टाइप की बातें चल रही हैं। और सुनने में तो यह है कि Realme Narzo 20 Pro के अंदर आपको शायद से देखने को मिले 720 या 700 सीरीज का कोई प्रोसेसर Realme 7 में देखने को मिले, जी नाइन्टी या जी नाइन्टी फाइव, यानी कि Realme सेवन आई होता है ना, उसी को शायद वो री ब्रांड या रीनेम करके री इंडिया में Realme Narzo 20 नाम से लॉन्च कर दे। जी हाँ, और ट्वेंटी ये बिलो टेन थाउजेंड रुपीज़ का एक फ़ोन हो सकता है। देखा जाए तो कुछ को Xiaomi जैसे स्ट्रेटेजी की एक ए नाम से लाए, एक प्रो नाम से लाए, एक नॉर्मल नंबर सीरीज़ के नाम से लाए। देखा जाए तो मल्टीपल वेरिएंट्स आने वाले हैं Realme Narzo series के भी। अब देखने वाली बात होगी जो Realme Narzo की जो नई सीरीज़ आ रही है, क्या डायरेक्टली पोको के कॉम्पिटिशन में उतारा गया, क्योंकि पोको का M two, M two Pro already है, उन्हीं से डायरेक्ट कम्पीट करेगा। मतलब फ़ोन्स आने वाले Realme Narzo series में बिलो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ आप इनकी कीमत एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो कुछ ये बातें होने वाली है। और इसी के साथ ही बात करें तो ग्लोबली Moto Razr फाइव जी जो स्मार्टफोन होता है वो रिलीज़ हो गया। जो पिछले साल जो Moto Razr आया था ना, उसी में ही थोड़े से उन्होंने माइनर एडवांसमेंट किए, माइनर इंप्रूवमेंट किए और उसे इस बार रिलीज़ किया जा रहा है। स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी का प्रोसेसर है, कैमरा को इंप्रूव किया गया है। फोल्डेबल फ़ोन के हिसाब से ठीक काम किया, लेकिन इतना ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं लगा, मतलब कि एक लाख रुपए की ऊपर की कीमत होगी इस फ़ोन की और इतना ज़्यादा सॉलिड नहीं लगा।
इसके कंपैरिजन में जो फोल्डेबल फ़ोन में जो चीज़ मेरे को ज़्यादा यूज़फुल लगती है ना वो गैलेक्सी फोल्ड लगता है, क्योंकि गैलेक्सी फोल्ड में क्या है कि भले ही फ़ोन आपने फोल्ड करके रखा है लेकिन तब भी आपके सामने स्क्रीन है, आप उसका यूज़ कर सकते हो। इसमें क्या है कि जब भी आपको कुछ भी करना है ना आपको हमेशा ऑन ही करना पड़ेगा। ऊपर वाली स्क्रीन है ना इतनी छोटी, उस पर मतलब काम थोड़ा बहुत काम कर सकते हो, नोटिफिकेशन वगैरह देख सकते हो, लेकिन इतनी ज़्यादा यूज़फुल नहीं है। और देखा जाए तो बिल्ड क्वालिटी वाइज भी ये जो मोटोरोला का पिछला जो रेजर था ना वो भी इतना अच्छा नहीं था, वो शायद जेरी रिग के टेस्ट में भी फेल हुआ था। देखते हैं इस बार ये कहानी क्या रहती है। कहने का मतलब यह है कि मोटोरोला है ना फोल्डेबल फ़ोन बना रही है, अच्छा है, लेकिन एग्जैक्टली क्या है कि सैमसंग है ना आज के कंपैरिजन में ज़्यादा बेटर फोल्डेबल फ़ोन्स बना रही है। जी हाँ, ये बात हो जाती है। और इसी के साथ ही बात करें तो फाइनली इंडिया में की जो प्राइसिंग होती है ना XBOX Series एक्स की और XBOX Series एस की, वो रिवील हो गई। ये XBOX Series एस होने वाला है थर्टी फाइव थाउजेंड का, XBOX Series एक्स होगा फिफ्टी थाउजेंड यानी कि forty nine thousand nine hundred ninety का। इसके बारे में दो चार बातें बता देता हूँ। पहली बात तो ये कि टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन डॉलर जो कीमत है वो यूएसए के अंदर रखी गई है और इंडिया में ये जो एक्सबॉक्स होता है ना वो इंडिया में बनता नहीं है। इंडिया में इसका इंपोर्ट होता है तो ट्वेंटी एट परसेंट जीएसटी और ट्वेंटी परसेंट टैक्सेस लग के कीमत ज़्यादा हो जाती है, बात आप मान कर रखो। और एक्सबॉक्स और गेमिंग कंसोल्स होते हैं ना इंडिया में लग्जरी आइटम की कैटेगरी में आते हैं, इसलिए टैक्सेस इस पर ज़्यादा लगते हैं, जीएसटी ज़्यादा देना पड़ता है। और एक और इनके बारे में बात बता सकता हूँ कि यूएस में जो प्राइस होती है ना two ninety nine dollar, four ninety nine dollar, exactly वो जो प्राइसिंग है ना वो विदाउट टैक्स होती है। इंडिया में विथ टैक्स आपको देखने को मिलती है चीज़ें और वहाँ पे विदाउट टैक्स जो प्राइसिंग बताते हैं तो वो रहता है। तो हर एरिया के हिसाब से अलग रहता है, लेकिन इंडिया के हिसाब से प्राइसिंग ठीक है। गेमिंग कंसोल का मार्केट इंडिया में नहीं है, लेकिन फिर भी धीरे धीरे कुछ लोग खरीदते हैं, शौकिया लोग खरीदते हैं। मैं अभी वेट कर रहा हूँ पी एस फाइव का प्राइस क्या होता है, और हो सके तो दोनों में से किसी की एक अनबॉक्सिंग तो लूँगा। मोस्ट प्रोबेबली पी एस फाइव मैंने चूज़ कर रखा है। वैसे आप लोग बताओ आप किसकी अनबॉक्सिंग देखना चाहोगे, मतलब मैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए लेने वाला हूँ। तो जैसे इसकी प्री बुकिंग स्टार्ट हुई तो शायद इसको प्री बुक भी करें। अभी एक्सबॉक्स की तो शायद शुरू होने वाली है, वो शायद दस नवंबर से देखने को मिल जाएगा। काफ़ी एक अच्छा प्रोडक्ट है, मैं ये नहीं बोल रहा, लेकिन थोड़ा सा वेट करते हैं। फोर्टीन फोर्टी पी में भी गेम कर सकते हैं। XBOX Series एस की बात करें तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की custom S S D, four K streaming media playback और four K upscaling for games, variable refresh rate, direct X ray tracing, काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं XBOX Series एक्स में। एक बार पी एस फाइव का वेट करते हैं, पी एस फाइव की कहानी क्या रहती है, क्योंकि सोनी है ना थोड़ा सा भी पीछे खो के बैठी हुई है। और सोनी चाह रही है कि माइक्रोसॉफ्ट अभी अपनी प्राइस वगैरह रिवील करे और उसके बाद प्ले स्टेशन आके एकदम से धमाका कर दे। तो बस देखते हैं कि आखिर सोनी की प्लानिंग क्या रहती है। और चलिए अब बात करते हैं आप लोग कुछ कमेंट्स के बारे में। तो जो सबसे पहला कमेंट है वो है विराज भाई का। वो पूछ रहे हैं कि please do a case study of Vodafone plus Idea Vi and their problem of network and will they bring five G in India. देखो केस स्टडी का इतना कुछ इन्फॉर्मेशन है नहीं, थोड़ा भी इवॉल्व हो जाने तो एग्जैक्टली आप लोगों को मालूम है वोडाफोन आइडिया क्यों मिले, क्योंकि जियो आ गया, जियो आके मार्केट खा गया, इसलिए वोडाफोन आइडिया को वी बनना पड़ा। इंडिया में फाइव जी वोडाफोन आइडिया के हिसाब से बहुत मुश्किल लगता है, क्योंकि ए जी आर ड्यूज उनके ऊपर बहुत है, एक बहुत ही ज़्यादा कर्जे में है, इंडिया से क्विट होने की बातें चल रही थी, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम मेरे को लगता नहीं फाइव जी के साथ आएगा और उन्हें अपनी चीज़ें इंप्रूव करने की ज़रूरत है वोडाफोन आइडिया के साथ। और मेरे को लगता है कि जो वी नाम का जो एड जो टीवी पे इंटरनेट पे इतना फालतू चला रहे हैं ना, वो बंद करने की ज़रूरत है सीरियसली। वोडाफोन प्लस आइडिया का ऐड को मतलब बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग ऐड है। मतलब मेरा तो ये है कि इतना ज़्यादा ऐड अगर चला रहे हो ना तो इससे अच्छा अपने ए जी आर जो ड्यूज़ है ना उसको क्लियर करने में इतना पैसा लगाओ। अभी इतना जो ब्रांडिंग और मार्केटिंग वगैरह में लगाया जा रहा है, ये एक बात है। तो खैर देखते क्या रहता है। मेरे को लगता है कि इंडिया में अगर फाइव जी के बारे में बात करें तो जियो का फाइव जी मेरे को लग रहा है कि आपको शायद सबसे पहले देखने को मिले, फिर पीछे पीछे एयरटेल आएगा, फिर वोडाफोन आइडिया की बात करते हैं। वैसे जियो के प्लान्स बहुत ज़्यादा बड़े हैं। जियो मतलब एक बार ऑप्शन हो जाने दो, उसके बाद लग रहा है कि जियो सबसे पहले आएगा, उसके बाद एयरटेल का नंबर होगा। उन्हीं दो से उम्मीदें, और तीसरा तो वोडाफोन आइडिया ऐसे ही चल रहा है। इसके साथ ही अगर बात करें तो अगला सवाल है मितुल भाई का, वो है कंसोल गेमिंग फ्यूचर हुए तो इसमें कितना चेंज आ सकता है और क्या ए आर का यूज़ करके गेमिंग कर सकते हैं उसमें, लाइक एप्पल ग्लास। देखो कंसोल गेमिंग है ना वो डेफिनेटली फ्यूचर तो नहीं, लेकिन गेमिंग में इंपॉर्टेंस रहने वाली है। और फ्यूचर मैंने पहले ही बता दिया था मोबाइल फ़ोन टैबलेट्स के अंदर जाने वाला है, जो चीज़ मेरे को लग रही है। यानी कि गेमिंग के लिए अब क्या रहेगा कि जो लोग हैं ना वो कहीं भी जाके गेम कर ले, ये होगा फ्यूचर। ना कि ऐसा है कि आप एक जगह बैठे हो टीवी पे गेम कर रहे हो, घर में आपके एक या दो टीवी है और उस पर अगर आपको गेमिंग वगैरह करनी है वो इतना ज़्यादा फीजिबल नहीं हो पाता और चीज़ें काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाती हैं। तो देखा जाए तो ए आर भी आएगा फ्यूचर में, ए आर बेस्ड गेम्स आपको आईफोन के अंदर, आईपैड के अंदर देखने को मिलते हैं, लाइडर सेंसर के इंप्लीमेंटेशन के साथ ये चीज़ें थोड़ी और डेवलप होंगी आईफोन ट्वेल्व के लॉन्च के बाद। एप्पल ग्लास के आने के बाद देखेंगे कि ए आर के अंदर गेम्स वगैरह कैसे होते हैं। वहीं कंसोल गेमिंग है ना वो उसकी एक अलग नीच चल रही है, उसका एक अलग मार्केट है, वो रहेगा, एग्जिस्ट करेगा, लेकिन वो बहुत ही नीच रहेगा। मतलब कि ऐसा रहे कि अगर किसी को अगर क्वालिटी गेम्स खेलने हैं तो वो एक्सबॉक्स या प्ले स्टेशन की तरफ मूव कर रहे हैं, जहाँ पे वो क्वालिटी गेम्स या फिर क्वालिटी कंटेंट होता है ना उसे एंजॉय कर पाएगा। कैजुअल गेमिंग करनी है नॉर्मल तरीके से, ऑब्वियसली मोबाइल फ़ोन आने वाले समय में भी डोमिनेट करेगा और भी नए नए गेम्स आपको मोबाइल फ़ोन्स में देखने को मिलते रहेंगे। मतलब समझ के रखिए जो गेमिंग का जो फ्यूचर है वो हैंडल होने वाला है, लेकिन जो प्रो जो प्रोफेशनल गेमिंग होगी जिसे हम रियल गेमिंग कहा जाएगा वो शायद आपको पीसी या कंसोल रहा, उसमें भी कंसोल की प्रायोरिटी ज़्यादा है क्योंकि पीसी मार्केट में सेचुरेशन थोड़ा सा ज़्यादा आता जा रहा है। प्रोसेसर ग्राफिक कार्ड की बात नहीं कर रहा मैं, प्रोसेसर ग्राफिक कार्ड वाली चीज़ें आती जाती रहती है हर साल। एग्जैक्टली जो गेम्स होते हैं ना कंसोल्स के ऊपर लोगों का ज़्यादा फोकस है। जी हाँ, ये बात हो जाती है। तो दोस्तों आज के शो में बस इतना ही। अगर वीडियो अगर आज का पसंद आया तो लाइक करना ना भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.